सचिन पायलट की बगावत का असर होगा उपचुनाव पर भी। जी हां, इसी अपडेट के साथ हम हाजिर हैं MP News TV पर। मैं हूं निधि आपके साथ। जैसा कि राजस्थान में सियासी घमासान मचा हुआ है, काफी उठापटक देखने को मिल रही है। सचिन पायलट की बगावत इस वक्त चारों तरफ चर्चाओं में बनी हुई है, लेकिन ये बगावत सिर्फ राजस्थान तक ही लिमिटेड नहीं है, इसका असर मध्य प्रदेश में भी देखने को मिलेगा। क्या कुछ होंगी मध्य प्रदेश की सियासी हलचलें, जानने के लिए आइए सीधे जुड़ते हैं हमारे संवाददाता राहुल से। राहुल, आपसे जानना चाहेंगे कि क्या कुछ असर सचिन पायलट की बगावत का, अ, MP में उपचुनाव में देखने को मिल सकता है?
देखिए निधि, यदि सचिन पायलट की बात करें तो जिस प्रकार का सियासी उठापटक राजस्थान की सियासत में देखा जा रहा है उससे आप सभी मुखातिब हैं और सब जानते हैं कि जिस प्रकार का एक पूरा घटनाक्रम चल रहा है जिसने कांग्रेस की मुसीबतें बढ़ा दी है और जो अपनों की बगावत है अब वो कांग्रेस को भारी पड़ती दिख रही है। लेकिन एक बड़ी अपडेट जो आ रही है वो ये है निधि की आगामी दिनों में उपचुनाव होने हैं और उपचुनाव की 25 सीटों में से करीब 7 सीटों पर सीधा सीधा सचिन पायलट का असर देखा जा सकता है। और साफ बड़ी बात मैं आपको ये कहना चाहूंगा कि 7 ऐसी विधानसभाएं जिस पर गुर्जर बाहुल्य है, यानी जिस समाज से सचिन पायलट आते हैं उसकी उनके वोट अधिकतर हैं। ऐसे में कांग्रेस को ये भारी पड़ सकता है। यदि सचिन पायलट को समय रहते मनाया नहीं गया तो हो सकता है कि उपचुनाव का में जो है इसका बड़ा असर देखने को मिल सकता है। मैं आपको बताना चाहूंगा सचिन पायलट उन तमाम उन चुनिंदा नेताओं में शुमार है जिनकी फैन फॉलोइंग पूरे देश भर में है। खास करके यदि गुर्जर समाज की बात करें तो वो कहीं कहीं ना कहीं इस बात को लेकर आक्रोशित है कि सचिन पायलट की अनदेखी हो रही है। तो बड़ी अपडेट यह है कि लगातार जिस प्रकार का सियासी संग्राम देखने को मिल रहा है राजस्थान की सियासत में, उसका सीधा सीधा असर अब जो है MP के सियासत में भी देखने को मिल रहा है। मैं तमाम नेताओं को लगातार ऑब्जर्व कर रहा हूं, सोशल मीडिया पर भी देख रहा हूं। उसमें एक बात जो है सबसे कॉमन है, वो कॉमन यह है कि यदि सचिन पायलट को दरकिनार किया गया तो उनके सम्मान में तमाम गुर्जर नेता है वो सचिन पायलट के साथ में ही कांग्रेस से बगावत कर बैठेंगे। यानी उनको साफ तौर पर यह इशारा है कि यदि सचिन पायलट से यूं कहे कि उनके साथ में पूरा पूरी तरह से अगर मेल मिलाप नहीं हुआ या किसी डिसीजन पर नहीं पहुंचे तो ये एक बड़ा झटका कांग्रेस के लिए हो सकता है। वहीं बात यदि शिवराज सरकार में मंत्री एंदल सिंह कंसाना की करें तो एंदल सिंह कंसाना ने भी साफ तौर पर कहा है कि गुर्जर समाज एकजुट होकर कांग्रेस के विरुद्ध वोट करेगा। मैं आपको बताना चाहूंगा मंत्री एंदल सिंह कंसाना जो कि सिंधिया के काफी करीबी माने जाते हैं, भारतीय जनता पार्टी में शामिल हुए, शिवराज सरकार में फिलहाल मंत्री है, वो भी गुर्जर समाज से आते, तो ऐसे में वो भी इस बात को संकेत दे रहे हैं, इस बात की ओर इशारा कर रहे हैं कि गुर्जर समाज जो है बड़ी तरीके से कांग्रेस को झटका दे सकती है निधि। और एक और बात मैं आपको कहना चाहूंगा, जिस प्रकार का सियासी घटनाक्रम चल रहा है, कांग्रेस के लिए एक एक वोट इंपॉर्टेंट होगा। ऐसे में यदि पूरी की पूरी समाज अगर उससे बगावत करेगी तो कांग्रेस को कहीं ना कहीं नुकसान होगा। दूसरी बात यह भी है कि पिछड़ा वर्ग के बड़े नेता के तौर पर सचिन पायलट की पहचान होती है, न केवल गुर्जर समाज, बाकी तमाम जो पिछड़ा वर्ग की जातियां हैं वो भी उनसे ताल्लुकात रखती है। तो निश्चित तौर पर एक बड़ा झटका हो सकता है और इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता है कि देश की सियासत में हर बार तमाम पार्टियां कहती है कि जातिगत आधार पर टिकट नहीं दिया जाता और जाति के आधार पर नेताओं का चयन नहीं होता, लेकिन राजनीति में यह भी कड़वा सच है कि जातिगत सियासत और समीकरण को देखकर ही पार्टियां टिकट देती है, निर्णय लेती देती है। तो ऐसे में निश्चित तौर पर कांग्रेस के लिए बड़ा झटका हो सकता है। जो राजस्थान की आग है वो मध्य प्रदेश में भी कांग्रेस को जद में ले सकती है।
जी, तो कुल मिलाकर अगर देखें तो जैसा कि हाल ही में हमने देखा था जब सिंधिया ने कांग्रेस का दामन छोड़ा था तब भी कांग्रेस को एक बड़ा झटका लगा और अब कुछ ऐसे ही हालात सचिन पायलट को लेकर भी देखने को मिल रहे हैं। भले ही बात राजस्थान में हो रही है फिलहाल, लेकिन उसका असर कहीं ना कहीं मध्य प्रदेश में भी देखने को मिल सकता है। और जैसा कि हम बात कर रहे हैं उपचुनाव को लेकर जो सिर पर है बिल्कुल, तो फिलहाल ये काफी नाजुक दौर चल रहा है। अगर ये कहा जाए कि कांग्रेस में युवा नेतृत्व को दरकिनार किया जा रहा है, साइडलाइन किया जा रहा है और इसका पूरा फायदा बीजेपी उठा रही है, क्योंकि बीजेपी के स्वर भी अब इस बात को लेकर मुखर होते नजर आ रहे हैं। आपको क्या लगता है कांग्रेस को क्या कुछ नुकसान हो सकता है आने वाले उपचुनाव में?
देखिए निधि, आपने बिल्कुल सही कहा कि जो साइडलाइन करने की बात है तो ये तो सब जानते हैं, जग जाहिर है कि जो सिंधिया चैप्टर हुआ, सिंधिया चैप्टर के पहले भी अगर हम अलग-अलग प्रदेशों की बात करें तो हम देख सकते हैं कि तमाम जो नेता अपनी युवा अवस्था में कांग्रेस के साथ थे, लेकिन जब उन्हें दरकिनार किया गया तो उन्होंने अपनी अपनी अलग-अलग पार्टी बना ली। अब शरद पवार भी इसी का उदाहरण है, अगर पश्चिम बंगाल की बात करें तो ममता बनर्जी भी इसी का उदाहरण है, और साउथ के स्टेट्स में भी इसी तरीके से हुआ कि अलग अलग तरीकों से नई कांग्रेस का जन्म हुआ। तो ऐसे में बड़ी बात कांग्रेस को समझना होगी और निश्चित तौर पर उनका जो केंद्रीय आला कमान है, राहुल गांधी के सिपे सलार है, इस पर चर्चा भी कर रहे होंगे, मंथन भी कर रहे हो कि देश का मूड अब अलग है। देश चाहता है कि युवाओं के हाथ में बागडोर दी जाए ताकि राजनीति को सही दिशा दी जा सके। और जहां तक पुराने नेताओं की बात है तो पुराने नेताओं को इस बात का सम्मान मिलता है कि वो पुराने नेता हैं, और जब पुराना नेता कोई पूरे एक सिस्टम से होकर निकलता है तो उसे उस चीज का सम्मान भी मिलता है। तो ऐसे में जो युवा जोश बनाम सीनियर मोस्ट की एक लड़ाई चल रही है, मुझे लगता है कि बहुत ही निर्णायक मोड़ पर इस समय कांग्रेस खड़ी है। अगर वो सही तरीके से डिसीजन नहीं लेगी, अगर हम अशोक गहलोत की बात करें तो अशोक गहलोत तीन बार मुख्यमंत्री रह चुके हैं और ऐसे में यदि उन्हें अगर कोई पार्टी दूसरी संगठन की जिम्मेदारी देती है तो निश्चित तौर पर एक बढ़िया होगा और एक युवा चेहरे को आगे ला सकती है कांग्रेस। बहरहाल ये बातें मीडिया के हलकों से लगातार इस बात की बानगी को भी बयां किया जा रहा है कि देश का मूड क्या है, लेकिन फिलहाल जो कांग्रेस आला कमान है वो देश के मूड को नहीं, गांधी परिवार के मूड को एक भापने में लगा हुआ है। तो ऐसे में कांग्रेस को एक बड़ा झटका उपचुनाव में लग सकता है, इस बात के संकेत नजर आ रहे हैं निधि।
जी बिल्कुल, तो कुल मिलाकर हम कह सकते हैं कि राजस्थान में जो आग लगी है उसमें मध्य प्रदेश भी झुलस सकता है और जिस तरह से सचिन पायलट के बगावती तेवर सामने आ रहे हैं, इसका असर या इसका नुकसान हम कहें कि कांग्रेस को उपचुनाव में उठाना पड़ सकता है। हालांकि उपचुनाव जो है वो काफी दिलचस्प होने वाले हैं और इससे जुड़ी तमाम खबरें हम आप तक जरूर पहुंचाते रहेंगे। फिलहाल राहुल जी बहुत बहुत शुक्रिया हमसे सारी जानकारियां साझा करने के लिए। MP News पर अन्य खबरें, अन्य अपडेट्स लगातार जारी है, आप बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए MP News. धन्यवाद। एमपी की नब्ज, एमपी का हाल, मध्य प्रदेश की हर खबर MP News TV के साथ। लगातार खबरों के लिए सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel MP news TV. Latest updates के लिए बेल आइकन दबाना जरा भी ना भूलें।